Good morning to all of you. Twelfth के लेक्चर में कंपनी अकाउंट्स वाले बुक्स को आज हम लोगों ने होल्ड करके उसी से रिलेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट को हम स्टार्ट करने जा रहे हैं, बिकॉज टर्म वन का जो एग्जाम है आपका उसमें ये सिलेबस कवर है, इसलिए हमने डिवेंचर्स वाले कॉन्सेप्ट को अभी होल्ड किया हुआ है। इसका मतलब ये नहीं है कि वो नहीं होगा, वो होगा, तो देयर आफ्टर उससे पहले आप कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट को बनाना, रेशियो एनालिसिस वाला जो चैप्टर है उसको हम कैरी ऑन करने जा रहे हैं आज। तो उसमें सबसे पहला आज का हमारा टॉपिक जो रहेगा वो रहेगा state financial statement of companies. उसके बारे में थोड़ा बहुत चर्चा करेंगे हम लोग। आइए लेके चलते हैं आपको स्क्रीन पे। ठीक है, देखिए अगर आपको ध्यान में हो इलेवेंथ क्लास में भी आपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट पढ़ा है, बनाया है। अगर थोड़ा सा अगर बेसिक चीजों के बारे में पहले डिस्कस कर लें कि ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट होता क्या है। अगर फाइनेंशियल स्टेटमेंट की बात करें, फाइनेंशियल स्टेटमेंट तो सिंपल मीनिंग इसका जो होता है फाइनेंशियल स्टेटमेंट का, वो फाइनल अकाउंट ही लोग समझता है, राइट। फाइनल अकाउंट का मतलब ये है कि आपका profit and loss account, trading account, balance sheet, ये सारा कैश फ्लो स्टेटमेंट भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट का ही पार्ट होता है, राइट। वैल्यू एडेड स्टेटमेंट भी आपका, ये सारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट का पार्ट होता है। फाइनेंशियल स्टेटमेंट से मतलब ही हम लोग ये समझते हैं कि कोई भी ऑर्गेनाइजेशन, चाहे वो किसी एक्टिविटी, राइट। हाँ जी, अब कंफर्म करें, फिर से स्क्रीन आया आपको दोबारा? बीच में शायद डिस्कनेक्ट हो गया था, मुझे लगा एक आध सेकंड दस सेकंड के लिए, अभी आ रहा है?
Yes sir.
यस यस राइट, ठीक है। चलिए, तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट का पर्पस ये होता है कि बिजनेस क्या कर गई पूरे साल में, उसका एक शॉर्ट समरी देना। ट्रेडिंग अकाउंट बनाने से आपको क्या पता चलता है कि आपके पास बिजनेस का ग्रॉस मार्जिन क्या है। प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाए आप इलेवेंथ में इंडिविजुअल का, प्रोप्राइटरशिप का, तो आपको क्या पता चला कि इस बिजनेस का क्या नेट प्रॉफिट है, है कि नहीं है। वैसे ही बैलेंस शीट आप बनाते हो तो क्या पता चलता है, बैलेंस शीट अगर बनाते हो तो आपको ये पता चलता है कि कोई भी ऑर्गेनाइजेशन का उसका फाइनेंशियल पोजीशन क्या है, उसके पास क्या कैश है, कैपिटल कितना है, डेटर्स कितने हैं, क्रेडिटर्स कितने, ये सारी चीजों को पता चलता है, तभी तो उसका एंड यूजर को वो फायदा करेगा, राइट।
Yes. Yes.
तो जैसा आपने फाइनल अकाउंट पढ़ा इंडिविजुअल का, वही कॉन्सेप्ट यहाँ पे भी है, लेकिन ऑल दो ये कंपनी है और कंपनी जो है कंपनी एक्ट से गवर्न होती है, तो इसके लिए प्रेस्क्राइब फॉर्मेट है, प्रोसीजर है। जैसे वहां पे आप जैसे भी मर्जी लिख लेते थे, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं चलेगा। यहाँ पे कंपनी एक्ट में, कंपनी एक्ट 2013 के हिसाब से एक नया शेड्यूल इंसर्ट किया गया है जिसका नाम है शेड्यूल थर्ड। उसमें प्रेस्क्राइब फॉर्मेट दिए गए हैं, उस फॉर्मेट के अकॉर्डिंग ही आपको बनाने हैं, राइट। अब ये इतना आसान काम भी नहीं है 12th के बच्चों के लिए, राइट, कि आपको सारा का सारा कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट के कंटेंट को यहीं पे आप समझ लो। प्रैक्टिकल लाइफ में भी काफी प्रैक्टिस करने के बाद आपको सारा का सारा यहाँ पे काम आएगा। मैं आपको दिखा दूँगा, आपको किताब में आपको कुछ म-, अ, मार्क भी किया होगा कि भैया आपको क्या जरूरत है। शायद मुझे दिख भी रहा है यहाँ पे, आप देखिए यहाँ पे स्टार लगा के आप देखेंगे अगर, तो स्टार लगा के आपको यहाँ पे दिखाया भी गया है, as per CBSE guidelines accounting treatment not to be evaluated retain against an item include as per the CBSE circular number 43 dated 2 जुलाई बला बला, है ना। It accounting treatment and explanation not required in the board examination, right. तो एक आपको ओवरव्यू देने की कोशिश की जा रही है कि आपको पता तो होना चाहिए एटलीस्ट कि ये इस चिड़िया का नाम भी कुछ है, राइट। तो इसी कड़ी में बहुत डिटेल में हम चर्चा नहीं कर रहे, हम 12th में अगर हैं हम तो हम ये मान के चलते हैं कि हमने 11th किया होगा, अगर नहीं किया होगा तब तो काफी प्रॉब्लम होगा। फिर कंपनी अकाउंट्स के फाइनल अकाउंट को पढ़ने से पहले आपको 11th का जाके ट्रेडिंग पीएल करना पड़ेगा, अदरवाइज सब ऊपर से जाएगा, राइट, ठीक है। तो अगर एग्जाम्पल आपके सामने है, अभी बहुत डिटेल में हम नहीं जा रहे, एग्जाम्पल के थ्रू करेंगे तो शायद कुछ बातें आपको पता चलेगा। पहला एग्जाम्पल में ही छोटा सा एग्जाम्पल है, आपको क्या कह रहा है, Olympus Limited has a opening debit balance of 5 lakhs in reserve and surplus as balance of statement of profit and loss account. Debit balance है यानी कि नुकसान है भाई, पीएल अकाउंट का डेबिट बैलेंस है। It earns a profit of rupees 8 lakh for the year ended 31st March 2020-21. How would you show these items in the balance sheets and notes to account? कैसे आप शो करोगे वो दिखाने की आपको कोशिश कर रहा है। तो चलिए आपके पास ही है। देखिए एक बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड यूज किया गया है, पता नहीं आपने ध्यान दिया है कि नहीं दिया है। यहाँ पे वर्ड यूज किया गया है एक्सट्रैक्ट, कभी देखा आपने? मतलब ये कंप्लीट फॉर्मेट नहीं है बैलेंस शीट का, जितना जरूरत है वो पोर्शन आपको दिखाया जा रहा है। कंप्लीट फॉर्मेट मैंने आपको बताया भी था, आपके बुक में भी अवेलेबल है पूरा कंप्लीट फॉर्मेट। पूरा का पूरा फॉर्मेट अगर हाथ से आप लिखोगे भी तो भी 20 मिनट तो लगेगा केवल उतारने में बुक से देख के। तो एक एक पार्ट करके देखा जा रहा है। चलिए अभी जो हमारे पास क्वेश्चन आया था उसके हिसाब से देखिए, देखिए <clears throat> ये है बैलेंस शीट्स का पार्ट।
और ये है नोट्स का मतलब है ये एनेक्जर है। तो सिंपल भाषा में आप मान के चलो, जो किसी भी चीज का एनेक्जर बनाते हैं ना वो है, ताकि बैलेंस शीट फेस पे बहुत लंबा ना दिखे। तो इक्विटी एंड लायबिलिटी फॉर्मेट रहेगा। सबसे पहले बैलेंस शीट में इक्विटी एंड लायबिलिटी आता है, उसमें शेयर होल्डर फंड आता है। शेयर होल्डर फंड में शेयर कैपिटल का भी नोट रहता है और रिजर्व एंड सरप्लस का भी रहता है, राइट। तो यहाँ पे केवल रिजर्व एंड सरप्लस के बारे में पता, पता बात किया जा रहा है। तो 31 मार्च 20 में माइनस में है 5 लाख, आपको क्वेश्चन बोल रहा है, और इस साल आपने 8 लाख का प्रॉफिट कमाया है, तो जाहिर सी बात है 5 लाख निगेटिव पहले खत्म होगा, प्लस 3 लाख पॉजिटिव आपका एग्जिस्ट हो जाएगा। कैसे दिखेगा नोट्स में वो देखिए। Reserve and surplus, surplus opening है आपके पास निगेटिव में 5 lakh, surplus for the period 8 lakh, तो बैलेंस कितना बच जाएगा 3 लाख। तो कैसे शो कर रहे हैं ये बात थोड़ा बहुत आइडिया लग गया हमको कि ऐसे ही शो करना है, ठीक है जी।
Yes sir.
चलिए, स्क्रीन नहीं दिख रहा, आपने मैसेज किया स्क्रीन नहीं दिख रहा।
यस सर, दिख रहा है सर।
चलिए, example number 2, Galaxy, Galaxy Limited has a following balance on 1st April 2020. General reserve में आपका 4.5 लाख का बैलेंस था और पीएल अकाउंट में 2 लाख का बैलेंस था। During the year ended 31st March 2021, it incurred a loss of rupees three lakh twenty thousand. How would you show these item in the balance sheet? कोई बात नहीं है, आइए देखते हैं। हमारे पास प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में कितना बैलेंस था, 2 लाख था ना, यहाँ पे क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, 2 लाख आपके पास बैलेंस था और आपने इस साल लॉस कमा लिया है, गंवा दिया, कमा तो नहीं लिया, कमा दिया 3,20,000 का, और रिजर्व, जनरल रिजर्व आपके पास 4,50,000 है। अब ये निगेटिव हो गया पीएल अकाउंट, फिर भी 4.5 लाख में से 1,20,000 गया 3,30,000, राइट। तो ये निकल के आपके सामने बातें आ जाएगी यहाँ पे 3 लाख तीस। तो ये प्रेजेंटेशन है, ये आपका मेन बैलेंस शीट का पार्ट है, राइट, और ये आपका क्या है, नोट्स को हम लोग क्या बोलते हैं, एनेक्जर बोलते हैं। अब ये सारी चीजें एक जगह लिखी जाएगी तो बैलेंस शीट काफी लंबा हो जाएगा, इसलिए एक्सट्रैक्ट फॉर्मेट लिया जाता है। एक पेज में बैलेंस शीट आ जाए और बाकी उसके जो एनेक्जर है उसको note 1, note 2, note 3, note 4, note 5 ऐसे करके धीरे-धीरे आगे हम लेके चल जाएंगे। आई थिंक आपको इतना प्रैक्टिस और करना चाहिए था और आप करेंगे। पूरा कंप्लीट बैलेंस शीट का फॉर्मेट अवेलेबल है आपके बुक में, यस और नो? हाँ जी, है या चले गए सर?
सर नहीं है।
नहीं है। तो इस पे हिसाब से आप क्वेश्चंस को कंटिन्यू करिए।
No sir.
जो जो डाउट आएगा उसको मार्क करके मुझे भेजते रहिएगा, उस पर डिस्कस कर दिया जाएगा। बहुत इसमें रॉकेट साइंस नहीं लगाना है, सिंपल चीज है। मेन चीज है आपका जर्नल एंट्री जब आप करना था हमको, जो टेक्निकल कॉन्सेप्ट था वो हम इशू ऑफ शेयर में ऑलरेडी कर चुके हैं। यहाँ पे जो बैलेंस शीट में जो आइटम आएंगे, हो सकता है कुछ वर्ड आपको समझ में नहीं आए तो उसको हमको देखना है। तो ये बहुत लंबा इस नहीं चलाना चाहिए इस चैप्टर को, बहुत शॉर्ट पीरियड में हम लोग खत्म करेंगे, बिकॉज रेशियो एनालिसिस भी आपको करना है, वो सारा काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट रहेगा। ठीक है, तो आप क्वेश्चन जितना आप बढ़ा सकते हैं एक दिन में पाँच दस, क्योंकि छोटा छोटा टुन्नू पुन्नू क्वेश्चन है, एक एक मिनट पाँच पाँच मिनट का, तो आप कैरी ऑन कीजिए, जो डाउट आता है वो शेयर करेंगे हम लोग, ये वन बाय वन डिस्कस करेंगे। ठीक है, यस और नो?
Yes sir.
चलिए ठीक है, गुड डे।
Yes sir.